Hello friend, my name is Basant Baret. I am an academic head at JIFSA and welcome to our YouTube channel JIFSA Education and Training. Friend, आज हम बात करने वाले हैं फायर एंड सेफ्टी गुड और Bad. जी हाँ फ्रेंड, आज की इस वीडियो पे हम लोग जानने वाले हैं कि आपको एक अच्छे फ्यूचर के लिए फायर एंड सेफ्टी कोर्स करना चाहिए कि नहीं। तो चलिए जानते हैं कि फायर एंड सेफ्टी हमारे फ्यूचर के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और हमें ये कोर्स करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड मैं कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं कहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे द्वारा बनाए जा रहे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
फ्रेंड, अभी हम बात कर रहे हैं फायर एंड सेफ्टी एक अच्छा कैरियर हो सकता है कि नहीं। आगे इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं फ्रेंड कि जिस तरीके से 2021 रहा, 2022 रहा और अभी जो 2023 की हम बात कर रहे हैं, आने वाला जो 24 का जो ईयर होगा फायर एंड सेफ्टी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन होने वाला है, यह कहना गलत नहीं होगा। क्योंकि फ्रेंड जिस तरीके से आज इंडस्ट्रियों में, चाहे वो छोटी कंपनियां हों चाहे बड़ी कंपनियां हों, आप देखेंगे 50 वर्कर के पीछे, 100 वर्कर्स के पीछे आपको एक सेफ्टी सुपरवाइज़र, सेफ्टी ऑफिसर देखने को मिल जाएगा। हर एक प्लांट में आज आपको फायर डिपार्टमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशंस हो रहे हैं वहाँ पर फायर के चांसेस भी बढ़ रहे हैं। तो आप 23 और 24 का जो आने वाला जो समय होगा वो फायर एंड सेफ्टी के क्षेत्र में बहुत ही एक अच्छा कैरियर बनाने का सुनहरा अवसर होगा। ऐसे में अगर आप भी चाहते हैं कि फायर एंड सेफ्टी के क्षेत्र में एक अच्छा कैरियर अगर आप बनाने की अगर आप सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं और आप टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन अगर आपने अपना कंप्लीट कर लिया है तो फायर एंड सेफ्टी के क्षेत्र में आप एक अपना अच्छा भविष्य बना सकते हैं। बस इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक अच्छे इंस्टीट्यूशंस की तलाश करनी पड़ेगी जहां पर गवर्नमेंट अप्रूव्ड आपको फायर एंड सेफ्टी से रिलेटेड कोर्स कराई जाती हो। साथ ही फ्रेंड ये ध्यान रखने वाली बात है, फायर एंड सेफ्टी जिसमें मोर देन 70% प्रैक्टिकल होती है, तो आपको ऐसे इंस्टीट्यूशंस की खोज करनी है या तलाश करनी है जहां पर प्रैक्टिकल को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती हो, जिसका खुद का अपना एक प्रैक्टिकल ग्राउंड हो, जहां पर latest fire and safety equipment के साथ आपको Training देने की सुविधा दी जाती हो। साथ ही साथ आपको अदर स्किल को डेवलप करने की फैसिलिटी दी जाती हो, जहां पर आपको बॉडी लैंग्वेज की क्लासेस, इंग्लिश स्पोकन की classes, industrial visit, guest lecture, communication को और कैसे बेहतर स्ट्रॉन्ग किया जा सके, इस तरीके के क्लासेस भी जहां पर आपको दी जाए। आपको ऐसे इंस्टीट्यूशंस की तलाश करनी चाहिए और वहां से आपको एडमिशन लेके आपको फायर एंड सेफ्टी का कोर्स करना चाहिए। अगर इस तरीके के सुविधा के साथ अगर मैं आपको एक इंस्टीट्यूशंस के बारे में बताऊं तो JIFSA Saint Joseph International Fire and Safety Academy जो आज 28 ईयर से एजुकेशन के क्षेत्र पे वर्कआउट कर रही है, जहां पर फ्रेंड फायर एंड सेफ्टी जो सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड कोर्स यहां पर कराए जाते हैं, जहां पर 12 एकड़ पे फैला हुआ आपको प्रैक्टिकल ग्राउंड की फैसिलिटीज़ मिलती है, जहां पर मोर देन 3500 इक्विपमेंट के साथ आपको प्रैक्टिकल करने की सुविधा मिलती है, जिसमें work at height, confined space, grip descender, rope grab fall arrester, minor fire fighting, major fire fighting, hydrant drill, stretcher drill, ladder drill, scaffolding, then आपको फर्स्ट एड की फैसिलिटीज़ आपको मिलती है, फायर अलार्म कंट्रोल पैनल की आपको यहाँ पर फैसिलिटी Training के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी दी जाती है। इस तरीके से आपको यहाँ पर Training करने की सुविधा मिलती है। JIFSA जहाँ पर आपको वन मंथ के कोर्स से लेके आपको three month, six month, one year के कोर्स, जिसमें आपको advance certificate, industrial fire and safety management, professional certificate programme in fire industrial safety management, ये सारे कोर्सेज करने की आपको सुविधा दी जाती है, जहां पर आपको हिंदी और इंग्लिश माध्यम में आपको सारे बुक्स मटेरियल प्रोवाइड किए जाते हैं और बुक्स आपको इको फ्रेंडली के साथ यूज़र फ्रेंडली आपको ये दी जाती है ताकि आप अच्छे से उसको स्टडी कर सकें। तो इस तरीके की सारी सुविधाएं जो है आपको JIFSA में Saint Joseph International Fire and Safety Academy के माध्यम से ये कोर्स आप कर सकते हैं, जिसका अपना खुद का प्लेसमेंट डिपार्टमेंट है, जो after end of your course आपको एक बेहतर प्लेसमेंट की सुविधा भी प्रदान करती है, जिनका अपना खुद का job portal work for job है, जिसके माध्यम से आपको वो एक अच्छे जॉब की सुविधा प्रदान करती है एक अच्छे सैलरी के साथ। तो आप भी विजिट कर सकते हैं फायर एंड सेफ्टी में। अगर आप एक कैरियर अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप विजिट करिए JIFSA Saint Joseph International Fire and Safety Academy.